नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा. इस विडियो में हम डिस्कस करेंगे कि रिकूल दी कैपसूल का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है. रिकूल दी कैपसूल को कैसे लेना चाहिए और रिकूल दी कैपसूल की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं? रिकूल दी कैपसूल पेट में उत्पन होने वाले एसिट की मात्रा को कम करता है. रिकूल दी कैपसूल का उप्योग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बधजमी होने पर, खटी दकारे आने पर, सीने में जलन होने पर और पेट में अलसर होने पर रिकूल दी कैपसूल का उप्योग किया जाता है। इसलिए इन साइड इफेक्स को रोकने के लिए भी आपका डॉक्तर रिकूल दी कैपसूल को दर्थ की दवाओं के साथ लेने की सला दे सकता है। इसके अलावा रिकूल दी कैपसूल का उप्योग कुछ मेडिकल कंडिशन्स जैसे गैस्ट्रिक अलसर, एसेड रिफलक्स और जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम को ट्रीट करने के लिए भी किया जाता है। जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम एक ऐसी स्थिती है, जिसमें पेट में एसिड का उत्पादन बहुत अधिक होता है। एक ब्रैंड नेम है, रिकूल दी कैपसूल के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है। रिकूल दी कैपसूल के अंधर सॉल्ट कमपोजिशन ग्रैबिपराजोल और डोमPERIDOR होता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि रिकूल डी कैपसूल की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में रिकूल डी कैपसूल की वज़से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में रिकूल डी कैपसूल की वज़से कुछ सामान्य साइड इफेक्स हो सकते हैं। जैसे पेट में दर्ध, पेट से गैस निकलना, मुं में सूखापन, सिर्दर्ध, शरीर की मास्पेसियों या जोडों में दर्ध होना, चक्कर आना वद्दस्थ होने की समस्या हो सकती है। इसके अलावा रिकूल D कैपसूल की वज़से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती है। लंबे समय तक रिकूल D कैपसूल का सेवन करने से यानि कई महीनों या कई सालों तक रिकूल D कैपसूल को लेने से शरीर में विटामिन C, विटामिन B 12, कैलशियम, आईरन और मैगनीशियम की कमी हो सकती है। इसलिए डॉक्तर की सला के बिना रिकूल दी कैपसूल को दो सब्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए। लंबे समय तक या दिन में कई बार रिकूल दी कैपसूल को लेने से ऑस्टियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है। औस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्डिया बहुत ही कमजोर व अंदर से खोखली हो जाती है। रिकूल D कैपसूल की वज़े से औस्टियोपोरोसिस तभी होता है, जब रिकूल D कैपसूल का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए। अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से रिकूल D कैपसूल को ले रहे हैं, तो आपको कैल्शियम और विटामिन D के सप्लिमेंट्स डॉक्तर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए। ताकि ऑस्टियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके या आपको कैल्शियम से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए। और विटामिन D के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनिट सुबह की धूप में बैठना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की रिकूल D कैपसूल को कैसे लेना रिक्मेंडेर होता है। 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर रिकूल D कैपसूल को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सला देते हैं। रिकूल D कैपसूल को खाना खाने से कम से कम एक घंते पहले लेना चाहिए। करा रही महिलाओं के लिए रिकूल D कैपसूल का सेवन करना रेक्मेंडेर नहीं है। लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को रिकूल D कैपसूल को लेने की सला दे सकता है। इसलिए डॉक्तर की सला के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को रिकूल दी कैपसूल को नहीं लेना चाहिए।